हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त नमो नारायण शुक्ला और आज का टॉपिक है चाँद। जब भी चाँद के मिशन की बात होती है तो सबसे पहले नील आर्मस्ट्रांग का नाम आता है। मुझे लगता है सबको ये बात पता होगी कि चाँद पर पहला कदम नील आर्मस्ट्रांग ने रखा। लेकिन क्या आपको ये बात पता है कि अपोलो 11 के मिशन पर गए नील आर्मस्ट्रांग, माइकल कॉलिंस और बज एल्ड्रिन ने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चाँद की सतह पर लैंडिंग की थी। नील आर्मस्ट्रांग ने अपना पहला कदम बाहर निकाला और इसी के साथ उन्होंने सबसे पहले चाँद पर पहुँचने का रिकॉर्ड बना लिया। लेकिन अभी यहाँ कहानी ख़त्म नहीं हुई, अब आता है कहानी में ट्विस्ट। नील आर्मस्ट्रांग के बाद बज एल्ड्रिन जब अपोलो 11 लैडर की सीढ़ी से उतरने की कोशिश कर रहे थे, उसी वक्त उनके स्पेस सूट में रखे एक खास बैग से पेशाब निकलकर चाँद पर फैल गया। भले ही बज एल्ड्रिन ने चाँद पर सबसे पहले कदम रखने का रिकॉर्ड नहीं बनाया, लेकिन वह पहले ऐसे इंसान बन गए जिन्होंने चाँद पर पेशाब किया। Okay, thank you so much. और इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है।